नमस्कार, आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। मनीष कश्यप सन ऑफ बिहार, बिहार के बेटे पत्रकार मनीष कश्यप, जो कि बिहार की जर्जर स्थिति को दिखाते दिखाते बिहार सरकार के निशाने पर आ गए और उन्हें तमिलनाडु भेजा गया। और आपने देखा मदुरई जेल में रहे हैं, तमाम प्रताड़ना उन्होंने झेला और अब खुलकर बाहर आ गए हैं। बड़ी खबर इस वक्त की, मोइनुल हक के स्टेडियम के बारे में जो जर्जर स्थितियों का सामना हुआ है मनीष कश्यप के सामने, जो उन्होंने खबर को बताया। आपको बता दें, एक और दहाड़ लगाई है मनीष कश्यप ने। बिहार के बेटे ने अब अपनी आक्रामकता दिखानी शुरू कर दी। उन्होंने कह दिया, झुकूंगा नहीं, इनके सामने नहीं बिखरूंगा, डट कर खड़ा रहूंगा, नहीं तो ये इतिहास के पन्नों में मनीष कश्यप को बहादुर बोला जाएगा, ना कि कायर बोला जाएगा। ये न जाने कितने मनीष कश्यप और बिहार के स्थिति को बदलने वाले लोगों की आवाज को दबा रहे हैं। नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव, लालू प्रसाद यादव पर मनीष कश्यप का ये निशाना था दर्शकों। और फिर क्या था, मनीष कश्यप जेल से छूट चुके हैं, रिहा हो चुके हैं, आजादी मिल गई है। और देखिए आक्रामकता से बोल्ड अंदाज में अपने बयानों को रखते नजर आ रहे हैं। मनीष कश्यप ने कहा कि अगर मैं झुक गया ना तो न जाने कितने मनीष कश्यप को पैदा होने से पहले मार देंगे और इनको सबक सिखाना जरूरी है जो तमाम लोगों के साथ, सिर्फ मेरे साथ ही नहीं, ये गलत कर रहे हैं और जो बिहार को बदलना चाहते हैं, नया बिहार बनाना चाहते हैं, भ्रष्टाचार मुक्त बिहार बनाना चाहते हैं, न जाने कितने लोगों को ये दबाने की कोशिश कर रहे हैं। बता दें आपको, तेजस्वी यादव के खिलाफ लगातार इन्होंने मोर्चा खोला था, कह दिया था चारा चोर का बेटा नहीं हूं, फौजी का बेटा हूं, मर जाऊंगा लेकिन इनके सामने झुकूंगा नहीं। और आजादी मिल गई है, न डरे न झुके न रुके, कलम के सिपाही कभी नहीं रुकते, उन्होंने कहा था, पत्रकार हैं। और देखिए उन्होंने कहा इन लोगों ने उन सबको मसलने का प्रयास किया है जो बिहार बदलना चाहते हैं, कोई साथ दे या ना दे, मैं इनसे अकेले लड़ता रहूंगा। तो देखिए मनीष कश्यप आक्रामकता से दिखाई दे रहे हैं। आपको बता दें कि अभी एक गया के चिकित्सक काफी फेमस है, डॉक्टर बी डी शर्मा के यहाँ दही चूड़ा कार्यक्रम में गए थे। देखिए बिहार में मकर संक्रांति धूमधाम से मनाई जाती है और मैं भी बिहारी हूं और देखिए बिहार में ये बातें देखी जाती है, जब मकर संक्रांति आती है तो कई जगहों पर दही चूड़ा खिलाया जाता है। दही चूड़ा, गुड़ और तिलकुट ये खाने से शुभ माना जाता है। नए साल की शुरुआत होती है, इंसान जो है वो गंगा में नहाते हैं। तो देखिए बीडी शर्मा के यहाँ मनीष कश्यप गए चूड़ा दही कार्यक्रम में और देखिए वहां पर गरजे हैं। नए साल के आगाज में मनीष कश्यप उसी तेवर में दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने कहा, मनीष कश्यप ने कहा कि इनको बताऊंगा। और देखिए मोइनुल हक स्टेडियम के जर्जर होने पर उन्होंने कहा इन्होंने बिहार का अपमान करा दिया, काफी खिलाड़ी वहां पर आए थे, इन्होंने खेल का अच्छा व्यवस्था नहीं रखा है, नीतीश कुमार क्या कर रहे हैं। देखिए मैं आपको बता दूं, उन्होंने कहा कि इस अपमान का सौ सालों तक नहीं भूला जा सकता है जो इन्होंने बिहार की बेइज्जती कराई है स्टेडियम के नाम पर। रणजी मैच में इन देश के बड़े-बड़े खिलाड़ी आए थे, स्टेडियम की खराब स्थिति को उन्होंने देखा, नीतीश कुमार को कई बिंदुओं पर विफल बताया है।
गया के खुरखुरा में प्रसिद्ध चिकित्सक के घर गए थे। उन्होंने कहा कि सरकार मेडल लाओ नौकरी पाओ की बात कर रही है, मोइनुल हक स्टेडियम में घुसकर बात कीजिए। बिहार का इतना बड़ा अपमान हुआ है, सालों साल इसको नहीं भुलाया जा सकता है। सरफराज खान, शिवम दुबे समेत इस देश के बड़े बड़े खिलाड़ी रणजी खेलने पहुंचे हैं, उनकी स्थिति क्या थी ये बताने वाली नहीं है। उन्होंने कहा एक छोटा देश बारामूडा में यदि चले जाइए तो वहां भी एक अच्छा स्टेडियम मिल जाता है, लेकिन बिहार में एक स्टेडियम तक नहीं है। बिहार सरकार जानबूझकर बदनाम करने की कोशिश कर रही है। आपको बता दें, उन्होंने ये भी कहा, मनीष कश्यप ने कहा कि बिहारी युवाओं की जिंदगी नौकरी के बिना नरक के समान है। बड़ी बड़ी कंपनियां लाई जाए जिससे बेरोजगार को नौकरी दी जाए। बिहार सरकार ऐसा नहीं करती है, लेकिन वह शराबबंदी करती है। बड़ा हमला नीतीश कुमार पर, तेजस्वी यादव पर, लालू प्रसाद यादव पर। बिहार में शराबबंदी हो जाती है, लेकिन बेरोजगारी का ठीकरा ये अपने आप में नहीं फोड़वाते हैं। उन्होंने कहा बेऊर जेल में तेईस सौ बंदियों की क्षमता है, लेकिन पांच हजार से ज्यादा बंदी है। देखिए, बिहार के बेऊर जेल में ही बंद थे मनीष कश्यप, जहां से उनकी रिहाई हुई है। उन्होंने कहा पांच हजार कैदी थे, केवल तेईस सौ की कैपेसिटी है। ये देखिए जर्जर व्यवस्था बिहार की जेलों का। और उन्होंने कहा, मनीष कश्यप ने कहा कि मेरे ऊपर एनएसए लगाया गया, हम लोग ऐसा करें। देखिए, पत्रकारों को भी उन्होंने आह्वान किया और कहा, एकजुटता का संदेश दिया, कहा कि पत्रकार के ऊपर ऐसी कार्रवाई करने से पहले ये सोचे सौ बार ऐसा हम करें। मतलब मनीष कश्यप एकजुट जनता को करने की कोशिश कर रहे हैं। बता दें आपको, एकजुट जनता हो भी रही है। अगर आप Twitter पे, Facebook पर, सोशल मीडिया पर कहीं भी लिखेंगे सन ऑफ बिहार मनीष कश्यप का नाम सामने आएगा। मनीष कश्यप के पीछे करोड़ों जनता है बिहार की, और बिहार में कहा जा रहा है कि मनीष कश्यप का एक जादू चलेगा। बता दें आपको, BJP से मिलने की कवायद तेज हो रही है। उन्होंने कहा कि मैं राजनीति नहीं करूंगा, मैं केवल ऐसी पत्रकारिता करूंगा, बिहार की जर्जर स्थितियों को दिखाऊंगा, लेकिन मैं राजनीति नहीं करूंगा। खैर, ये बोल रहे हैं, लेकिन अभी देखने वाली बात हो जाएगी, क्योंकि देखिए परसों BJP के कद्दावर सांसद दिल्ली विभाग से मनोज तिवारी गए थे उनके घर पर मिलने के लिए, उनसे बातचीत की थी, मनीष कश्यप से मुलाकात की थी। उस मुलाकात के सियासी मायने अलग-अलग तरीके से निकाले जा रहे हैं और इसी वजह से बिहार सरकार में एक डर है कि मनीष कश्यप आगे कोई पोल ना खोले। यही वजह है कि बार-बार मनीष कश्यप की आवाज को दबाने की कोशिश बिहार की सरकार कर रही है। ऐसा मनीष कश्यप लगातार करते नजर आए हैं, बोलते नजर आए हैं। तो देखिए, यहाँ पर मोर्चा खोल लिया है, चारा चोर का बेटा नहीं हूं, कई बार आपने देखा, नहीं झुकूंगा, नहीं डरूंगा, इनको सबक सिखाऊंगा, कोई साथ दे या ना दे मुझे मतलब नहीं है, मैं अकेला काफी हूं, इनसे मैं लड़ता रहूंगा और डटता रहूंगा और आगे नहीं झुकूंगा। ये बिहार की जनता की आवाज दबाने की कोशिश कर रहे हैं। बिहार में भ्रष्टाचार हुआ है, बिहार में तमाम जर्जर स्थितियां हैं, युवाओं को नौकरी नहीं मिल रही है, बेरोजगारी है, शिक्षक भर्ती घोटाला है, कई ऐसे घोटालों को उजागर करते मनीष कश्यप नजर आए हैं। मोइनुल हक स्टेडियम का भी उन्होंने देखा आपने, उजागर किया। और देखिए इनके लाखों फॉलोअर्स हैं, इसी वजह से कहा जाता है कि Manish Kashyap अगर चाह जाए तो आगे बहुत अच्छी वो राजनीति भी कर सकते हैं, लेकिन उन्होंने राजनीति पर अभी अपनी चुप्पी नहीं तोड़ी है, कह दिया, इग्नोर कर दिया, आधी बात बताई आधी बात नहीं बताई है। लेकिन बिहार की जनता ये चाह रही है कि Manish Kashyap जैसा नेता, यहाँ तक कि उनको सीएम बनाने की बात हो रही है कि Manish Kashyap को बिहार का मुख्यमंत्री होना चाहिए। मतलब ऐसे जानकार लोगों को जो ऐसा समझे कि रोजगार कैसे दिया जाता है। खैर ये तो मुख्यमंत्री बनने की बात तो बहुत दूर तलक है, मुख्यमंत्री तो नीतीश कुमार जी हैं और अगर अच्छा काम कर ले तो नीतीश कुमार की उतनी बेइज्जती नहीं होगी। लेकिन Manish Kashyap की वजह से बिहार में एक नई क्रांति आ गई है। लगातार Manish Kashyap का नाम आगे चल रहा है, इनके फॉलोअर्स हैं, तेजस्वी यादव से लोग खफा हैं और तेजस्वी यादव ही नहीं, नीतीश ने जब से BJP से साठगांठ तोड़ा बिहार की जनता त्रस्त है और कह रही है कि बार बार कि नीतीश ने गलती की है, लेकिन वहां गठबंधन चल रहा है। देखने वाली बात यह हो जाएगी कि 24 के चुनाव में क्या Manish Kashyap आक्रामक रुख अपना इख्तियार करते नजर आते हैं या फिर किसी राजनीतिक पार्टी को ज्वाइन करेंगे, जैसा BJP में जाने की कवायद तेज है, हालांकि मुहर नहीं लगी है। अब ऐसे में Manish Kashyap देखिए दमखम दिखा तो रहे हैं, लगातार कह रहे हैं कि मैं डरूंगा नहीं, झुकूंगा नहीं, लड़ता रहूंगा, इनको ये मेरी आवाज दबाने की कोशिश करेंगे, मैं इनसे नहीं डरूंगा। तो ये थे Manish Kashyap और Manish Kashyap लगातार इस बात पर जोर देते आए कि Manish Kashyap ने कहा मैं बाहर आ गया हूं, अब ऐसा करें आप सभी कि किसी पत्रकार को ये ऐसे जेल में डालकर प्रताड़ित नहीं कर पाए। अब ऐसे में देखने वाली बात होगी इन तमाम बातों का असर राजनीति में और Manish Kashyap की राजनीति में कितना होता है। और Manish Kashyap पत्रकार, पत्रकार है, पत्रकारिता कर रहे हैं, देखने वाली बात होगी उनके इन बयानों से सियासी मायने जनता क्या निकालती है। बने रहिए, जो भी आपकी राय हो जरूर रखें। शुक्रिया।